नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं Technology up. आप सभी pf मेंबर्स के साथ जो है एक छोटी सी जानकारी शेयर करनी थी। अभी जो है मैं अपने एक मित्र का जो है pf एडवांस के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहा था, तो एक दिक्कत आ रही थी। फिर मैंने सोचा क्यों ना यार इसके बारे में आपको भी बताया जाए, जिससे कि अगर आपको भी ये सेम प्रॉब्लम आ रही है तो आपको पता चल जाए कि एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है और इसका क्या समाधान है। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करेंगे, चलिए डायरेक्ट मुद्दे की बात करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं उसका जो है एडवांस में pf का पैसा निकालने के लिए अप्लाई कर रहा था। टाइम भी यहाँ पर देख सकते हो आज है 14 मार्च 2023, समय हो रहा था दस बजकर पैंतीस मिनट। तो सब कुछ हमने पूरी डिटेल जो है हमने मेंशन कर दी थी। उसके बाद यहाँ पर जब ओटीपी आता है, आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर ओटीपी आता है, तो ओटीपी भी आ गया था। जैसे ही ओटीपी मेंशन करके यहाँ पर validate OTP and submit claim form पर हमने क्लिक किया तो जो है यहाँ पर एक एरर मैसेज आ गया। इसमें लिखा है कि log failed, please retry with valid request and claim not submitted on portal, please try again later. तो एक दो बार हमने जो है ओटीपी यहाँ पर मेंशन किया, बट सेम यही प्रॉब्लम आ रही थी। और जब दोबारा से जो है हमने दोबारा से ओटीपी मंगवाया, उसके बाद जैसे रिक्वेस्ट सबमिट करी तो यहाँ पर एरर मैसेज आ गया। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर क्या एरर मैसेज आया, unable to reach C I D R server U R L 56 and claim not submitted on portal, please try again later. तो फिर हमने ओटीपी मेंशन किया, फिर रिक्वेस्ट सबमिट नहीं हुई। उसके बाद जब दोबारा से ओटीपी मंगवाया, उसके बाद फिर दोबारा से यही एरर मैसेज आ गया, log failed, please retry with valid request and claim not submitted on portal, please try again later. तो ये जो है अगर आप भी अपना एडवांस में pf का पैसा निकालने के लिए फॉर्म 31 अप्लाई कर रहे हो, या फिर फॉर्म 19 10c अप्लाई कर रहे हो, या फिर जो है फॉर्म 10d अप्लाई कर रहे हो, तो अगर ओटीपी डालने के बाद भी आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से एरर मैसेज आ रहा है तो ये मत सोचना कि भाई जो है आगे प्रोसेस नहीं होगा। तो इसका समाधान मैं आपको बताने जा रहा हूं कि क्या है इसका समाधान। इसका समाधान ये है कि आपको आपका जो यूएन अकाउंट पर आपने लॉगिन कर रखा है उसको लॉग आउट करना है, दोबारा से लॉगिन करना है, और जब दोबारा से लॉगिन कर लेंगे उसके बाद आपको रिक्वेस्ट सबमिट करनी है। और जब दोबारा से लॉगिन करेंगे, रिक्वेस्ट सबमिट करेंगे, ओटीपी भी आ जाएगा और ओटीपी मेंशन करके जो validate OTP and submit claim form पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो रिक्वेस्ट है क्लेम की वो रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगी। तो ये एक जानकारी आप सभी के साथ शेयर करनी थी। तो इस तरह की अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो दोबारा से अकाउंट लॉगिन कीजिए या फिर पेज को रिफ्रेश कीजिए, फिर आप जो है दोबारा से एक दो बार जो है ट्राई करेंगे तो ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ये कोई परमानेंट प्रॉब्लम नहीं है। एक दो बार आप रिफ्रेश कीजिए पेज को या फिर जो है अपने अकाउंट को लॉग आउट करके लॉगिन कीजिए, उसके बाद रिक्वेस्ट सबमिट कर देंगे तो आपका क्लेम की जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो जाएगी। किसी भी तरीके की आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बस ये एक जानकारी आप सभी के साथ शेयर करनी थी। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखिएगा।